हेलो डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Electrical khajana पे। तो डियर फ्रेंड, मैं आज बता देना चाहता हूँ सभी को IOCL में आप सभी के लिए कुछ रिक्वायरमेंट आए हुए हैं। टोटल इसमें अगर पोस्ट की बात करें तो एक सौ सैंतीस पोस्ट आप सबके लिए आए हुए हैं, ठीक। तो चलिए डियर फ्रेंड, इस इस वैकेंसी को हम पूरा डिटेल्स में दिखाते हैं, आप सभी को समझाते हैं कितना पोस्ट प्रत्येक कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए आया हुआ है और इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, इसका फॉर्म फीस क्या है, इसका स्टार्ट डेट क्या है, मतलब फॉर्म कब से भरा जाएगा, कब तक भरा जाएगा, सभी बातों को अपनी इस वीडियो में समझाते हैं, ठीक। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम IOCL का ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं। यहाँ पे IOCL non executive requirement 2022, ये डियर फ्रेंड वैकेंसी आप सभी की 24 जनवरी को ही आ चुकी थी, तो थोड़ा लेट हुआ है, लेकिन हाँ इस नोटिफिकेशन से अगर आप वाकिफ़ नहीं हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, ठीक। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं Indian Oil Corporation Limited Pipelines Division में ये वैकेंसी आई हुई है। तो अगर इंपॉर्टेंट डेट की हम बात करें तो इसका जो डेट है, स्टार्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने का, start date for applying online चौबीस एक दो हज़ार बाईस, ठीक। तो ये चौबीस जनवरी से फॉर्म भरा जा रहा है आप सभी का। आज तो बहुत सारा डेट हो गया, मतलब तेरह या चौदह फरवरी है, तो आपका चौबीस तारीख से ये फॉर्म भराना स्टार्ट हो गया है। और अगर लास्ट डेट की बात करें तो अठारह दो दो हज़ार बाईस है, कहने मतलब अठारह फरवरी इसका लास्ट डेट है, ठीक। जैसे कि आज आप सभी का डेट हो चुका है तेरह फरवरी, तो मतलब कुल मिलाकर के आप सभी के पास पाँच दिन है। और इसका देखिए IOCL का अगर एडमिट कार्ड की बात कर लें तो इसका जो एडमिट कार्ड का डेट भी शो कर रहा है साफ साफ चौदह तीन दो हज़ार बाईस, कहने मतलब है आपका चौदह मार्च 2022 में इसका एडमिट कार्ड आ जाएगा। इसके बाद एग्जाम डेट जो इसका है सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस है, ठीक। तो सत्ताईस तारीख तक इसका एग्जाम भी हो जाएगा। देखिए डियर फ्रेंड, एक एक बात और बताना चाहता हूँ मैं आप सभी को, IOCL का जो प्रोसेस होता है ना वो बहुत फास्ट होता है, इसमें बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, इसका हर प्रोसेस बड़े समय से और फास्ट रिस्पॉन्स में होता है, ठीक। चलिए डियर फ्रेंड, अगर हम बात कर लेते हैं इस वैकेंसी की एज लिमिट की, तो इसका एज लिमिट जो होने वाला है वो चौबीस एक दो हज़ार बाईस होने वाला है। जो इसका मिनिमम एज लिमिट है वो अठारह साल है, मैक्सिमम एज लिमिट की अगर बात करें तो वो छब्बीस साल है, ठीक। Age relaxation applicable per as rule, age relaxation का भी मतलब एप्लीकेशन है यहाँ पे, तो मतलब एज रिलैक्सेशन एप्लीकेबल है यहाँ पे। और एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो U R O B C W S student के लिए सौ रुपये है इसका फॉर्म का फ़ीस, और S C S T P H के लिए नील मतलब एक रुपये नहीं है, ठीक। जो पेमेंट है इसका पेमेंट मोड ऑनलाइन होगा, आप सभी का ये ध्यान देने वाली बात है। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं post name, number of vacancy और सैलरी की। तो dear friend, IOCL Pipelines Division Non-Executive vacancy details में जो आप सभी का पोस्ट आया हुआ है, प्रत्येक स्टूडेंट के लिए कितना पोस्ट आया हुआ है चलिए बताते हैं, ठीक। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इंजीनियरिंग असिस्टेंस के जो पोस्ट आई हुई है, तो इंजीनियरिंग असिस्टेंस में जो पोस्ट आप सबकी आई हुई है वो है फिफ्टी एट, अट्ठावन सीट आई हुई है। इसकी सैलरी अगर हम बात करें तो इसका सैलरी होने वाला है पच्चीस हज़ार से लेकर के एक लाख पचास हज़ार तक, ठीक, सॉरी एक लाख पाँच हज़ार तक। और इसमें टेक्निकल अटेंडेंट के लिए जो वैकेंसी आई हुई है seventy nine seat technical attendant के लिए आई हुई है। अगर इसकी सैलरी की बात करें तो इसका सैलरी जो होने वाला है वो तेईस हज़ार रुपये से स्टार्ट होकर अठहत्तर हज़ार रुपये है, ठीक। टोटल पोस्ट की अगर बात करें डेफिनेटली तो टोटल पोस्ट है इसमें एक सौ सैंतीस पोस्ट है।
तो ये वैकेंसी काफ़ी अच्छी है, इसको ज़रूर आप लोग भरिएगा। फीस भी इसका बहुत लिमिट में है और इसका देखिए एग्जाम पैटर्न का जो सिक्वेंस है बहुत अच्छा है, कहने का मतलब है बहुत एक सिक्वेंस से एकदम व्यवस्थित ढंग से इसका एग्जाम होगा। इसका जो डेट भी अभी इसमें मेंशन कर दिया है। तो चलिए आगे हम बात कर लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी की। IOCL pipeline division non executive eligibility. तो ओडीएफ में यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग engineering assistant mechanical grade four के लिए जो एलिजिबिलिटी होनी चाहिए वहाँ पे साफ साफ लिख रहा है three year full time diploma और two years through lateral entry after ITI of minimum one year duration in mechanical engineering and auto automobile engineering from a government recognise institute. ठीक, तो या तो फुल टाइम आपका थ्री साल का फुल टाइम डिप्लोमा होना चाहिए या तो इसका जगह पे टू इयर्स लेटर एंट्री भी होना चाहिए आफ्टर आईटीआई करने के बाद। ठीक, चलिए आगे हम बात कर लेते हैं इंजीनियरिंग असिस्टेंट का जो पोस्ट है इलेक्ट्रिकल का, उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए। तो यहाँ पे डिफरेंट साफ साफ लिख रहा है three year full time diploma और two years through lateral entry after ITI और minimum one year duration in electrical engineering and electrical and electronics engineering from a government recognise institute. तो इसमें भी सेम वही एलिजिबिलिटी है, कहने मतलब है तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए या तो इसके जगह पे टू ईयर्स होना चाहिए विथ लेटर एंट्री और आप आफ्टर आईटीआई के बाद। ठीक, तो ये एलिजिबिलिटी है इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट के लिए। चलिए आगे इसी सीक्वेंस हम बात कर लेते हैं engineering assistant T and I grade four. तो यहाँ पे भी सेम देखिए वही चीज़ है, three year full time diploma और two years through lateral entry after ITI of minimum one year duration, same वही एलिजिबिलिटी है। चलिए तो ये रहा एलिजिबिलिटी का हम बात कर लिए। लास्ट में हम बात कर लेते हैं इसके लिंक की, जो फॉर्म अप्लाई करने का लिंक है। डेट में मैं बता देना चाहता हूँ, हाँ इसके पहले एक थोड़ा और बात कर लेते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसेस का, कहने मतलब इसका प्रोसेस क्या होगा और इसका एग्जाम पैटर्न क्या होगा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो देखिए पहले होगा कि आप सभी का written test shall be of objective type multiple question, multiple choice question MCQ consist of four option with one correct option. तो आपका जो पहले तो आपका रिटन टेस्ट होगा उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद आगे आप देख पा रहे हैं there shall be hundred question in the written test and total marks shall be hundred. तो आप सभी का जो रिटन टेस्ट में सौ क्वेश्चन आएंगे और सौ नंबर के रहेंगे। ठीक, आगे देखिए each correct answer shall carry one mark. एक क्वेश्चन सही होने पर आप सभी को एक नंबर दिया जाएगा, मतलब प्रत्येक क्वेश्चन, प्रत्येक एक क्वेश्चन एक नंबर को होगा, मतलब सौ क्वेश्चन है तो सौ नंबर का। ठीक, आगे देखिए इसी सीक्वेंस में for the post of engineers assistant out of hundred question type question seventy five question shall be from the concerned engineering discipline for diploma level and पच्चीस question of general aptitude and reasoning, general English, numerical aptitude and general knowledge E T C. तो देखिए आपका जो क्वेश्चन होने वाला है ये देखिए पचहत्तर क्वेश्चन आप सभी के ट्रेड से संबंधित रहेगा, उसके बाद पच्चीस क्वेश्चन जनरल एप्टीट्यूड का रहेगा और रीजनिंग के और जनरल इंग्लिश का numerical aptitude and general knowledge के, ठीक। तो कुल मिला करके आप सभी का ये पचास हंड्रेड क्वेश्चन होगा, ठीक। आगे हम बात कर लेते हैं for the post of technical attendant out of hundred objective type question. तो जो ये पोस्ट है आप सभी का टेक्निकल अटेंडेंट का, उसका सिलेबस यहाँ पे साफ साफ दे रहा है। तो ये कह रहा है कि इसमें जो आप सभी का सिलेबस होगा वो सौ क्वेश्चन में सत पचहत्तर क्वेश्चन, देखिए यहाँ पे लिख रहा है seventy five question shall be on technical discipline from general science and on basis I T I trades like motor machines electrical and fitter E T C. तो इसमें आप सभी का सेम वही चीज़ है कि आप सभी के ट्रेड से पचहत्तर क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक, आप जिस भी ट्रेड से रहेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ लिख रहा है the remaining पच्चीस क्वेश्चन, जो बचे पच्चीस क्वेश्चन है will be asked on general aptitude and reasoning, general English, numerical aptitude and general knowledge. तो पच्चीस क्वेश्चन आप सभी के reasoning, general English, numerical aptitude और जनरल नॉलेज से रहेंगे, ठीक। आगे देख लीजिए, there shall be no negative marking for wrong answer. यहाँ पे कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, ये ध्यान देने वाली बात है डियर फ्रेंड, आप सभी का इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। कहने का मतलब है आप क्वेश्चन पूरा अटेंड करिएगा, सौ में से सौ क्वेश्चन अटेंड करिएगा, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, कोई भी नंबर आपका नहीं कटेगा, ठीक। आगे देखिए टाइम ड्यूरेशन की हम बात कर लेते हैं। तो duration of written test shall be ninety minute. तो आप सभी का जो ड्यूरेशन होगा रिटन टेस्ट का वो डेढ़ घंटा करीब दिया जाएगा, ठीक, नाइन्टी मिनट। चलिए आगे इंपॉर्टेंट लिंक किया है यहाँ पे, तो हम एक बता, एक बात बता देना चाहता हूँ, ये जो भी लिंक है यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करने का लिंक दे रहा है साफ साफ अप्लाई लिंक, तो आप यहाँ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एक्चुअल हो क्या रहा है डियर फ्रेंड, यहाँ से बहुत सारे लड़के क्लिक कर रहे हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, पर ये लिंक खुल नहीं रहा है नॉर्मली, क्योंकि चलिए हम एक बार क्लिक करके दिखा भी देते हैं आप सभी को। तो क्योंकि हम बीच बीच में ट्राई कर रहे थे तो ये लिंक खुल नहीं रहा था, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये लिंक खुल नहीं रहा है, ठीक। तो बहुत बार तो खुल जाता है, बहुत बार नहीं खुलता है। तो हम डियर फ्रेंड बता देना चाहते हैं आप सभी को, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका एक लिंक है मेरे पास, ऑफिशियल इसका लिंक है, उससे आप क्लिक करके फॉर्म अप्लाई करेंगे तुरंत वो लिंक खुलेगा और आप फॉर्म बड़े आराम से अप्लाई कर पाएंगे, ठीक। तो ठीक है डियर फ्रेंड, वीडियो एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन आप सभी को अच्छा लगा होगा। हाँ, इस इन्फॉर्मेशन को लाने में थोड़ा देर हो गया, इस पर हम ध्यान नहीं दे पाए थे, लेट देखें, लेकिन हाँ अभी अब आप सबके पास पाँच से छः दिन है, तो इसको फॉर्म को अप्लाई तुरंत कर लीजिए। तो ठीक है डियर फ्रेंड, वीडियो का थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, हमसे जुड़े, ताकि आगे आने वाले हमारे सारे वीडियो का अपडेट, नोटिफिकेशन, सारी चीज़ें आप सभी को मिलते रहे समय समय पर। खासकर अगर आप इलेक्ट्रिकल स्टूडेंट हो और सरकारी वैकेंसी की तैयारी कर रहे हो तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। तो ठीक है डियर फ्रेंड, वीडियो को एंड करते हैं। आज की वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।